क्या निफ्टी में फॉल चालू हो गया है? बैंक निफ्टी आज प्लस रही और निफ्टी माइनस। इस तरीके की Volatility क्यों है मार्केट में, क्या हो सकता है आगे, वो हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं जीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो आज निफ्टी 88 पॉइंट माइनस रहा, 0.48%। हम लोग देख सकते हैं लगातार तीन दिन गिरावट रही। एक कैंडलस्टिक पैटर्न के हिसाब से कहें तो थ्री ब्लैक क्रो इस पैटर्न को कहा जाता है, मतलब तीन काले कौवे, ऐसा एक पैटर्न है कैंडलस्टिक में। मतलब ये तीन दिन सेलर हावी रहे और यहाँ पे देखें तो सेलर मार्केट को लीड करते हुए जा रहे हैं, यहाँ पे ऐसा दिखता है। और यहाँ पे देखें एक रिट्रेसमेंट के हिसाब से तो 0.382% का रिट्रेसमेंट लिया है आज निफ्टी ने, और जो क्लोजिंग है उसके ऊपर दी है। 50% तक नीचे आया था मार्केट, मतलब जो जहां से हाई बनाया है उस हाई से 50% डिस्काउंट किया है और वापस ऊपर चला गया। तो ये एक समझ में आता है कि निफ्टी में थोड़ा सा स्ट्रेंथ है अभी भी, एक प्रॉफिट बुकिंग हमको देखने के लिए मिल रही है निफ्टी में। मगर ये कहाँ तक आ सकता है, ये 17,900 या 18,000 के लेवल्स को भी मतलब देख सकते हैं कि अठारह हज़ार वन एट फोर एट को आज टच किया निफ्टी ने और वापस एक जो क्लोजिंग है वो 18,178 की दी, मतलब अपने लो से एक सौ पॉइंट के ऊपर क्लोजिंग दी, मतलब बायर एग्रेसिव है और वापस उन्होंने माल वहां पे खरीदा है, बाइंग की है। तो एक पॉजिटिव संकेत है ये। अब देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे कि वीकली चार्ट्स पे कैसा लग रहा है। वीकली चार्ट्स पे देखें तो इस वीक में प्रॉफिट बुकिंग हमको देखने मिल रही है और यहाँ पे एकदम अप ट्रेंडिंग मूव है और एक पॉजिटिव मूव है। यहाँ पे RSI की बात करें तो RSI 75 है, डेली चार्ट्स पे RSI देखें तो 63 के नज़दीक में है। तो ये पॉजिटिव चीज़ है, जब तक RSI 60 के नीचे नहीं आएगा हम लोग इसको पॉजिटिव मानेंगे डेली चार्ट्स में, वीकली चार्ट्स में। मंथली चार्ट में देखें तो अब तक इस मंथ में निफ्टी 5.59% मतलब 3.18% प्लस है, एक पॉजिटिव संकेत है ये। अब बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी की। पहले बात करते हैं एक आर्ली कैंडल्स पे क्या आ रहा है, एक छोटा टाइम फ्रेम बड़ा मैटर करता है ऐसे टाइम में। तो हम लोग ये देख सकते हैं, हमने देखा था कि अगर ये, ये लेवल्स अगर ब्रेक होता है, मतलब 18,200 के लेवल्स में, तो लोग बाहर आ जाएंगे। और हमने पूरी कोशिश की, हम लोग देख रहे थे और हमने बहुत सी पोजीशंस अपनी काटी और हम लोग एक प्रॉफिट बुकिंग करते हुए देखे। मगर अब यहाँ पे सस्टेन करें तो निफ्टी इस लेवल को सस्टेन कर रहा है। यहाँ पे हम लोग ये देख सकते हैं कि निफ्टी जिस तरीके से हाई बनाया था उस लेवल को सस्टेन कर रहा है। अब निफ्टी यहाँ से इस हाई को ब्रेक करे, मतलब 18,384 को ब्रेक करे और फिर एक हायर लो स्टैब्लिश करे, तो हम लोग वापस नई पोजीशंस बनाने की कोशिश कर सकते हैं। अदरवाइज जब तक निफ्टी डेली चार्ट्स में कोई हायर लो स्टैब्लिश नहीं करता, हमको वेट एंड वॉच का ही एक सिनेरियो रखना चाहिए। अब बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी में देखें तो काफ़ी बढ़िया स्ट्रेंथ रहा आज, और बैंक निफ्टी 512, 512 पॉइंट प्लस रहा 1.30 परसेंट, काफ़ी बढ़िया स्ट्रेंथ रहा। देखें आर्ली कैंडल्स में कैसा रहा, तो आर्ली कैंडल्स हम लोग ये देख सकते हैं कि किस तरीके से बैंक निफ्टी नीचे ही नहीं आई। हम लोग बात कर रहे थे कि हायर लो स्टैब्लिश किया और बैंक निफ्टी नीचे ही नहीं आई और उसने एक ब्रेकआउट दिया, एक ब्रेकआउट दिया, बेहतरीन ब्रेकआउट। मतलब आप जितने पीएसयूज बैंक थे उन्होंने सपोर्ट किया और पीएसयूज बैंक की वजह से एक स्ट्रेंथ दिखा हमको और बैंक निफ्टी नीचे ही नहीं आई। पीएसयूज बैंक में हम लोग ये देख सकते हैं कि जो एसबीआई है पाँच सौ दो रुपये पे क्लोजिंग हो रहा है, इंडियन बैंक, यूनियन बैंक, जितने भी कैनरा बैंक, जितने भी बैंक बैंक्स हैं वो कंटिन्यू अप ट्रेंडिंग परफॉर्म कर रहे हैं और उसका एक, एक फ़ायदा बैंक निफ्टी को होता हुआ दिखा। अब बात करते हैं हम लोग डेली चार्ट्स पे कैसा लग रहा है। डेली चार्ट्स पे पॉजिटिव है बैंक निफ्टी, एक ब्रेकआउट दिया है, हायर लो स्टैब्लिश किया है, एक बेहतरीन चीज़ है ये। वीकली चार्ट्स की बात करें तो इस वीक में अभी तक बैंक निफ्टी ने लाइफ टाइम हाई अचीव किया है 40,200 के लेवल्स को, काफ़ी बेहतर है। बात करें मंथली चार्ट पे तो मंथली चार्ट पे बैंक निफ्टी 6.96 परसेंट मतलब तकरीबन सात परसेंट प्लस है, two thousand six zero five point, छब्बीस सौ पाँच पॉइंट प्लस है बैंक निफ्टी, काफ़ी बेहतर। देखिए हम लोग ईएमएस पे तो फाइव ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है निफ्टी। वीकली चार्ट्स में देखें तो ये फाइव ईएमए के ऊपर है और मंथली चार्ट में फाइव ईएमए के ऊपर है। बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी कौन कौन के ईएमएस से ऊपर है तो देखें तो बैंक निफ्टी डेली चार्ट्स के ईएमए पे, वीकली चार्ट्स के ईएमए पे, हर ईएमएस पे बैंक निफ्टी ऊपर है। मतलब बैंक निफ्टी में जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी बना हुआ है और ऐसा लगता है कि अब बैंक निफ्टी की बारी है अप साइड में मूवमेंट करने की। और हम लोग ये देख सकते हैं कि किस तरीके से बैंक निफ्टी ने आज फाइव ईएमए को टच किया और वापस अप ट्रेंडिंग चला गया। वीकली चार्ट्स पे देखें तो वीकली चार्ट पे भी फाइव ईएमए के ऊपर है और मंथली चार्ट भी फाइव ईएमए के ऊपर है। आज हम लोग देखते हैं कैसा रहा। ओवरऑल हम लोग देखें तो निफ्टी, बैंक निफ्टी अभी भी बैंक निफ्टी में स्ट्रेंथ बना हुआ है। Nifty weekly chart, monthly chart, daily charts पे एक हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ दिख रहा है। जब भी हायर लो स्टैब्लिश हो जाए तो हम लोग कोशिश करेंगे एक नई पोजिशंस बनाने की, नहीं तो अदरवाइज जब तक एक हायर लो स्टैब्लिश नहीं होता हमको नई पोजीशन बनाना अवॉइड करना चाहिए निफ्टी में। अब बात करते हैं हम लोग कैसा रहा एनएसई पे। आज देखें तो 88 पॉइंट माइनस रहा, 22 कंपनियां प्लस रही, 28 कंपनीज माइनस रही। बर्नल शेयर्स में हम लोग देख सकते हैं कोटक, कोटक महिंद्रा बैंक, टाटा मोटर्स, ये सब बर्नल शेयर्स में रहे। गिरनल शेयर्स में Asian Paint, Hindalco, Infosys, Bajaj finance, Bajaj, ये सब गिरने वाले शेयर्स में रहे। हम लोग ये देख सकते हैं कि आज एफ I S का एक्टिविटी क्या रहा, तो एफ I S ने नेट में आज दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार आठ सौ करोड़ का नेट में सेलिंग किया है। मतलब वो मार्केट में एक प्रॉफिट बुकिंग करते हुए हमको दिख रहे हैं। अगर मैं आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।